अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और ये दोपहर का टाइम है तो बच्चे बोल रहे थे कि मम्मा हमें आप popcorn बना दें, तो मैं इनको बना के दे रही हूँ। तो ये कि घर में जो है बनाते हैं ना, ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। वैसे तो मैंने एक दो बार पहले भी ट्राई किए हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है खाने में, मुझे भी काफ़ी पसंद है। तो ये मैं मंगवाए थे अपने हस्बैंड से, तो ये मैं बना रही हूँ अब। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ही ऑयल लिया था, तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून, और उसमें ये मैंने डाल दिए और थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर दिया है और इनको अच्छे से अब मीडियम आंच पर हम इसे बनाते जाएंगे। जब ये हल्का हल्का फूलना शुरू हो जाएंगे ना, तो ये बनने लग गए हैं। अब इस स्टेज पे आके मैं इसको ढक के रख दूँगी, नहीं तो <laughs> यहाँ तो बाई हो जाएगी। और पिछली बार जब मैंने लास्ट बार बनाए थे ना, तो ढक्कन देने में थोड़ी सी लेट हो गई <laughs> तो इतना ये कि बाहर आ रहे थे। तो ये देखें थोड़े से बनाए मैंने, इतने ज़्यादा बन गए हैं। तो ये काफ़ी बन गए हैं, तो कि दो तीन बंदे जो है ना पेट भर के खा सकते हैं। तो मैंने तो बनाए, सब बच्चों ने मिलकर खाए, फिर भी थोड़े से बच गए थे। और ये देख सकते हैं कितने अच्छे बन के रेडी हुए हैं, बिल्कुल भी जलते नहीं हैं। ये नहीं सोचिएगा आपके ये जल जाते हैं, तो ये बिल्कुल भी नहीं जले, इतना मज़े के बनते हैं ये। और फिर उसके बाद फबीहा मेरे पास स्लिप पे ही बैठी हुई थी किचन में, और इसके काम देखें या कहाँ चढ़ के बैठी हुई है। और <laughs> ये इसी इंतज़ार में थी कि मम्मा बनाए और मैं खाऊं। और अभी मैं पूछ रही थी कैसे बने, कह रही है कि मम्मा ऐसे लग रहा है जैसे नमक डाला इसमें तो। <laughs> और फिर मैंने बोला कि हाँ नमक ही तो डलता है इसमें। उसके बाद ही मैं खाने की तैयारी कर रही हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ, ज़्यादा स्पाइसीज़ नहीं डाल रही मैं इसमें, बिल्कुल सादे तरीके से मैं मटन बना रही हूँ। मटन का गोश्त है ये। तो सबसे पहले यहाँ पर हाफ़ कप ऑयल लिया है और टू मीडियम साइज़ के प्याज हैं, उनको कट कर लिया है। बारीक कर लें या मोटा कर लें, मर्ज़ी है आपकी, क्योंकि इनको बाद में हमने गलाना ही है। पानी ऐड करके थोड़ा सा मैंने इसमें एक टेबल स्पून इसमें लहसुन है वो उनको पीस के ले लिया है। और जब वो फ्राई हो गया था, प्याज हमारा फ्राई हो गया, उसके बाद मैंने इसमें मटन ऐड कर दिया। और ये देख सकते हैं आप, इसको मैंने फ्राई कर लिया है। और इसका कलर जब तक चेंज हो नहीं होता तब तक हम इसको भूनते रहेंगे। तो अभी मैं इसकी भुनाई कर लिया है। स्टेज पे आके इसमें हरी मिर्चें और टू मीडियम साइज़ के इसमें टमाटर वो ऐड कर दिए हैं। मिर्च आप पीस के भी ऐड कर सकते हैं, काट के भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है।
और नमक ऐड कर देंगे। थोड़ी सी सुरख मिर्च है वो ऐड कर दी इसमें, थोड़ी सी हल्दी ऐड कर देंगे। तो हल्दी जैसा कि आपको पता है, मैंने पहले भी बताया मुझे ज़्यादा पसंद है तो मैं ज़्यादा ही ऐड करती हूँ। और यहाँ ज़ीरा और धनिया पिसा हुआ वो ऐड कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें बस ज़्यादा स्पाइसेस मैं इसमें ऐड नहीं कर रही, बस इतने ही करूँगी। तो बड़ी इलायची मेरे पास नहीं थी तो वो मैंने ऐड नहीं की, वो हस्बैंड नहीं थे घर पे, तो फिर मैंने यही बना ली। बस यही मसाले इसमें ऐड किया और बस इसे अच्छे से भून लेंगे और इसमें बाद में पानी ऐड कर दूँगी इसमें। यहाँ दो गिलास पानी ऐड करूँगी इसमें। तो ये इसकी भुनाई सही से हो गई थी तो ये दो गिलास इसमें पानी के ऐड कर दिए हैं। इसको ढक के रख देंगे तकरीबन 25 से 30 मिनट के लिए। तो ये अच्छे से गल जाता है 25 मिनट में, 20-25 मिनट में अच्छे से गल जाता है। आप चाहें तो प्रेशर भी लगा सकते हैं, मैं भी कभी कभार लगा लेती हूँ। तो वहाँ मैं ये कि बनाने का तरीका मेरा थोड़ा सा अलग होता है। तो कुकर में जब भी बनाती हूँ ना तो मैं ऐसा करती हूँ कि इसमें सारी चीज़ें एक साथ ही डाल के उसमें प्याज फ्राई नहीं करती मैं, हाँ सारी चीज़ें ऐड करके बस प्रेशर लगा देती हूँ बीस मिनट का, तो ये गल जाता है, सही से बन जाता है। फिर बाद में भून लेती हूँ ऑयल डाल के। तो ये देखें यहाँ पर मैंने पच्चीस मिनट के बाद ये ढक्कन उठाया, इसका हल्की आंच पे रखा था तो इसलिए पानी खुश्क नहीं हुआ था। ये देखें अभी हम इसको ज़्यादा मैंने इसकी हल्की हल्की ग्रेवी रखी है। तो बस अभी मैं इसे डिश आउट करूँगी। ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया जो है वो भी ऐड कर दूँगी। तो ये बन के बहुत ही मज़े का रेडी हुआ था। तो बस व्लॉग हमारा इतना ही। तो इंशाल्लाह मैं आगे कोशिश कर रही हूँ कि घर की रूटीन भी आपके साथ शेयर करूँ। तो अभी तो जस्ट मैं कुकिंग की वीडियो ही दे रही हूँ। और बस व्लॉग हमारा पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।